हलो गाइज, वेलकम तो करेर मेडिया वंस अगेन, माइनेम इस गुल्छन जार फ्रेंड्स, एनम्सी के 12 तेंथ में 2021 के दिन जो एडवाइजरी पब्लिश की गई थी की MBBS graduates के लिए internship posting को लेकर के इंडिया में उस advisory को विड्रॉ कर लिया गया है reason क्या है कि 10 में की जो advisory वो completely contradict करती है 31st March 2021 की advisory को 31st March 2021 की जो advisory publish की गई थी NMC के तरब से internship posting in India को लेकर के उसके according क्या थी कि अगर NMC approved college से student अपनी MBBS की जो graduation है उसे complete करते है तो internship वो किसी भी दूसरे NMC approved medical college से कर सकते हैं दूसरी बात क्या थी कि अगर transfer लेना चाते है mutual transfer लेना चाते हैं तो वो mutual transfer government to private and private to government भी हो सकती है government to government and private to private भी हो सकती है ऐसा 31st March 2021 के advisory में थी मगा 10th May 2021 के दिन जो NMC के तरफ से advisory publish की गई उस advisory में जो points लिखे गए थे उन points के वज़े से doctors और MBBS graduates हैं उनके बीच में confusion बढ़ गई क्योंकि 10th May 2021 के दिन जो advisory publish की गई वो completely opposite थी 31st March 2021 की advisory से 10th May 2021 की जो advisory थी उसमें क्या चीशन लिखी गई थी कि MBBS student को internship उसी college से करनी होगी जहां से उन्होंने अपनी final MBBS pass की है दूसरी point क्या है कि mutual transfer possible नहीं है allowed नहीं है mutual transfer सिर्थ special circumstances में ही allowed होगी तीसरी point क्या थी कि mutual transfer अगर होती भी है तो in that case सिफ government to government college के बीच में होगी या तो private to private college के बीच में होगी government to private या private to government या vice versa नहीं होगी तो इन यह जो points थी यह completely contradict कर रही थी 31st March 2021 की advisory को जिस वज़े से doctors और MBBS graduates के बीच में confusion पैदा हो रही थी इस confusion के होने के वज़े से ही अब जो है M.U.H.S. महारास्टा यूनिवर्स्टी अफ हेल्फ साइंस के एक official में बताया कि उन्हें NMC के तरफ से एक letter भेजी गई जिसमें इस 10th May 2021 के advisory को वापिस ले लिया गया है और अब जो current situation है वो यह है कि 31st March 2021 के advisory के points को ही follow किया जाएगा not only on special circumstances दूसर circumstances में भी तीसरी बात यह है कि जब आप जब mutual transfer होती है तो that mutual transfer is not restricted only government to government or private to private government to private or private to government भी allowed है so now यह कही न कहीं students के favor में है क्योंकि अभी फिलाल जो कोवीड की situation है जिस तरीके से कोवीड के cases बढ़ रहे और ज्यादा तर जो shortage है doctors की वह government colleges government hospitals में निकल के आ रहे government hospitals में भी बहुत जादा doctors की कमी है उस doctors की कमी की पूर्ती के लिए NMC को यह step लेना बहुत ज़रूरी भी था और यह बहुत अच्छा step लिया गया है जिससे की जो doctors है वह at least अपने घर के नजदीक अपने घर के नजदीक जो colleges होंगे जो hospitals होंगे जो colleges होंगे वहां पे अगर वो internship करते हैं तो कहीं न कहीं यह थोड़ी फेवरेबल students के लिए रहेगी और यह decision NMC का बहुत अच्छा decision है जो students के लिए लिया गया है तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो में कुछ और आपगेस के साथ तब तक के लिए have a nice day thank you so much and all the best जो ठुछबास टूँए छॉए जगर्शध जामँए लिए रहाँ झारैं नेक्स्टो थाट है जो झाला है जो इसकान है तो एड़ विए है एक गाला है जिए तो नेक्स्टूवर पीष्य।